नमस्कार साथियों, मैं विकेश कुमार आपके लिए लेकर आए हैं सिक्सटी सेवन्थ बीपीएससी के लिए फुल्ली मॉक टेस्ट और ये imtihaan publication का पांचवा प्रैक्टिस सेट है। तो देखते हैं आज के विभिन्न प्रश्नों को। ये पीडीएफ आपको Knowledge Junction Masti Telegram channel पर उपलब्ध रहेगा, वहां से आप प्राप्त कर सकते हैं। और इसकी खास विशेषता है कि ये इंग्लिश और हिंदी दोनों मीडियम में है और दोनों मीडियम में इनका सॉल्यूशन भी है, तो आप बना सकते हैं किसी भी लैंग्वेज में। तो मेरा पहला प्रश्न इस प्रकार से शुरू होता है। तो पहला प्रश्न है, निम्नलिखित तुलना के आधार पर हिमालयी नदी के प्रायद्वीपीय नदी से तुलना कीजिए। यानी कि हिमालय नदी से प्रायद्वीपीय नदी की तुलना करना है। तो देखते हैं विकल्पों को। तो विकल्प एक में है हिमालय पर्वत की नदियाँ अधिक लंबी है। तो हिमालय पर्वत की नदियाँ अधिक लंबी है जबकि प्रायद्वीपीय नदियाँ कम लंबी है, ये सही बात है। और हिमालय की नदियाँ हमारे हिमालय की नदियाँ गहरे गार्ज बनाती है, ये भी बात सही है। और जबकि प्रायद्वीपीय नदियाँ उथली घाटियों में बहती है, ये भी बात है। और हिमालय की नदियाँ अभी अपने विकास की बाल्य अवस्था में है जबकि प्रायद्वीपीय नदियाँ प्रौढ़ अवस्था में पहुँच चुकी है, ये भी बात जो है इनके लिए सत्य है। तो एक दो तीन तीनों कथन जो है सत्य है, तो इसलिए राइट आंसर आपका हो जाएगा विकल्प डी, जिसमें कि एक दो तीन ऑप्शन मौजूद हैं। अफ्रीका महाद्वीप का सबसे बड़ा लैंडलॉक कंट्री यानी कि भू स्थल यानी कि स्थल रुद्ध देश कौन सा है? तो आपको बता दें कि विश्व में चौवालीस देश ऐसे हैं जो कि स्थलरुद्ध हैं यानी कि भू अवस्थित देश हैं। सबसे बड़ा कजाकिस्तान है स्थलरुद्ध देश। तो दक्षिण अफ्रीका के अगर रहे अगर अफ्रीका महाद्वीप का रहेगा महादेश का तो वो हो जाएगा चाड, जो कि सबसे बड़ा लैंडलॉक कंट्री है। त्रिवेणी नहर से बिहार के किस जिले में सिंचाई कार्य किया जाता है? तो त्रिवेणी नहर परियोजना से चंपारण यानी कि पश्चिमी चंपारण में सिंचाई होती है और ये गंडक नदी पर हैं। अगले सवालों को देखें। निम्नलिखित में से किस खनिज के उत्पादन के मामले में देश में बिहार का एकाधिकार प्राप्त है? तो बिहार जो है देश में पायराइट के उत्पादन में एकाधिकार प्राप्त रखता है। ज्वार भाटा के निर्माण के लिए कौन सा बल उत्तरदायी नहीं है? तो ज्वार भाटा के लिए पृथ्वी की आकर्षण गुरुत्वाकर्षण शक्ति, सूर्य की गुरुत्वाकर्षण शक्ति और चंद्रमा की गुरुत्वाकर्षण शक्ति जरूरी है, जबकि कार्योलिस बल की आवश्यकता नहीं होती है। तो डी हो जाएगा राइट आंसर। लुहरी जल विद्युत परियोजना का निर्माण किस नदी पर किया जा रहा है? तो लुहरी जल विद्युत परियोजना का निर्माण जो है सतलज नदी पर किया जा रहा है, हिमाचल प्रदेश में। अगले सवालों को देखें।
भारत में जलोढ़ मृदाएं एलुवियल सॉइल कितने प्रतिशत भूभाग पर पाई जाती हैं? तो पैंतालीस प्रतिशत भूभाग पर जो है जलोढ़ मिट्टी की विस्तार है। निम्नलिखित में से जैविक कृषि के अवयव कौन कौन से हैं? तो जैविक कृषि के अवयव हैं हरे पत्तों के खाद, फसल का चक्रीकरण और वर्मी कंपोस्ट का प्रयोग और जैव कीटनाशक का प्रयोग, यानी कि ये ऑप्शन ई हो जाएगा, उपयुक्त में से एक से अधिक। निम्नलिखित तुलना के आधार पर पश्चिमी हिमालय और पूर्वी हिमालय की तुलना करना है। तो पश्चिमी हिमालय और पूर्वी हिमालय की तुलना इस प्रकार से करना है। और देखते हैं और विभिन्न विकल्पों को। पश्चिम हिमालय का क्षेत्र सिंधु से काली नदी के पश्चिमी भाग तक विस्तृत है, जबकि पूर्वी हिमालय का विस्तार सिक्किम में सिंगालीला पर्वत के पूर्व से लेकर हिमालय के पूर्वी सीमा तक है। ये बात सही है। और पश्चिम पश्चिमी हिमालय क्षेत्र पछुआ विक्षोभ यानी कि सर्दियों से अधिक वर्षा प्राप्त करता है, जबकि पूर्वी हिमालय दक्षिण पश्चिम मानसून से अधिक जो है वर्षा प्राप्त करता है। तो ये भी बात सत्य है। और अगला विकल्प है कि पश्चिमी हिमालय के अंतर्गत गंगा, यमुना और सिंधु नदियां आदि इस क्षेत्र में बहती है, जबकि पूर्वी हिमालय क्षेत्र की प्रमुख नदियां तीस्ता एवं ब्रह्मपुत्र हैं। यह भी कथन सत्य है। तो एक दो तीनों कथन सही है, तो आंसर हो जाएगा डी। अगला सवाल देखें, निम्नलिखित में से बिहार के किस जिले में ताल मिट्टी पाई जाती है? मुंगेर में जो है ताल मिट्टी पाई जाती है। निम्नलिखित में से बिहार भारत में सबसे बड़ी मशीनीकृत खान कौन सा है? तो बैलाडीला लौह अयस्क खान जो है सबसे बड़ा मशीनीकृत खान है। अगले सवाल को देखें, सूची एक सूची दो के साथ मैचिंग कराना है। एक तरफ जनजाति है, एक तरफ जो है राज्य है। तो थारू जनजाति है राजस्थान में भी पाया जाता है, लेकिन उत्तर प्रदेश में भी पाया जाता है। और भील जनजाति जो है मध्य प्रदेश में पाया जाता है, थोड़ा सा राजस्थान में भी पाया जाता है। गद्दी हिमाचल प्रदेश और मुंडा झारखंड में। इस प्रकार से आपका मैचिंग होगा। अगला सवाल है, बिहार के किस जिला में सिमरी बख्तियारपुर झील है? तो सिमरी बख्तियारपुर झील है बिहार के सहरसा जिला में, जबकि कटिहार में गोगाबिल हैं, दरभंगा में कुशेश्वर हैं। बिहार से मानसून लौटता लौटना प्रारंभ कब होता है? तो बिहार से मानसून लौटता है अक्टूबर के मध्य में, तो राइट आंसर बी हो जाएगा। बिहार में सर्वाधिक जनसंख्या वृद्धि दर करने वाले जिलों का सही क्रम। सर्वाधिक जनसंख्या वृद्धि दर जो है दस वर्षीय मधेपुरा में हुआ था, तो सबसे पहले तो मधेपुरा हो जाएगा, फिर उसके बाद किशनगंज, अररिया, खगड़िया। मधेपुरा, किशनगंज, अररिया, खगड़िया।
बिहार में अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह का मुख्य संगठनकर्ता कौन था? तो ये था वीर कुंवर सिंह। जबकि बरेली से खान बहादुर खान, नाना साहब जो थे तो ये कानपुर से थे, मौलवी अहमदुल्ला फैजाबाद से थे। अगले सवाल को देखें, कांग्रेस द्वारा मंत्रिमंडल के गठन से इनकार करने पर उन्नीस सौ सैंतीस में बिहार में किसके नेतृत्व में अंतरिम मंत्रिमंडल बना? तो जबकि कांग्रेस के मंत्रिमंडल गठन करने से इनकार कर देने पर उन्नीस सौ सैंतीस में जो है मोहम्मद यूनुस के नेतृत्व में मंत्रिमंडल का गठन किया गया। अगला सवाल देखें, बिहार का सबसे पूर्वी जिला, तो बिहार का सबसे पूर्वी जिला है किशनगंज। पश्चिमी जिला को बात करेंगे तो है कैमूर, और उत्तरी जिला पश्चिमी चंपारण, दक्षिणी जिला में है गया। अगले सवाल को देखें, निम्नलिखित में से बिहार के किस स्थान पर धारवाड़ क्रम की चट्टानों को देखा जा सकता है? तो धारवाड़ क्रम की चट्टानों को देखा जा सकता है बिहार के राजगीर में। अगले सवाल को देखें, उस मृदा की पहचान करें जो गीली होने पर काफ़ी चिपचिपी हो जाती है लेकिन शुष्क होने के बाद यह सिकुड़ जाती है और इनमें गहरी दरारें पड़ जाती हैं। तो ये रेगुर मिट्टी यानी कि काली मिट्टी के बारे में जो है कहा जा रहा है। अगले प्रश्नों को देखें, सूची एक सूची दो के साथ मेरी मैचिंग कराना। एक तरफ राज्य है, एक तरफ जो है सबसे ऊंची चोटी है। तो केरल में है अनाईमुदी जो कि अनामलाई की ऊंची चोटी है। नागालैंड में जो है नंदा देवी है, और सॉरी नागालैंड में जो है सारामती है, और उत्तराखंड में नंदा देवी है, और तमिलनाडु में डोडा बेटा है नीलगिरी की ऊंची चोटी। मिट्टी की उर्वरता में कमी का कारण कौन सा नहीं है? तो मिट्टी की उर्वरता में देखा जाए पोषक तत्वों की का ह्रास ये है, अपक्षरण भी है, कृषि भूमि का अति उपयोग भी है, और दोषपूर्ण कृषि प्रबंधन भी है। तो इसीलिए कहता है कमी का कारण कौन नहीं है, तो हो जाएगा ऑप्शन ई कि इनमें से कोई नहीं। अगले सवाल को देखें, दो हज़ार ग्यारह की जनगणना के अनुसार भारत में अनुसूचित जनजाति संख्या कुल जनसंख्या का कितना प्रतिशत? तो कुल जनसंख्या का जो है एस टी ये है आठ दशमलव छः परसेंट, और एस सी की बात करेंगे अनुसूचित जाति तो यह है सोलह दशमलव छः परसेंट। अगले सवाल को देखें, भारत में कर्क रेखा पर स्थित राज्यों का पूर्वी से पश्चिमी की ओर क्रम कौन सा है? तो जब पूर्वी से पश्चिमी की ओर क्रम होगा तो सबसे पूर्वी राज्य हो जाएगा ये ऑप्शन के अकॉर्डिंग, यानी कर्क रेखा पर मिजोरम, मिजोरम, त्रिपुरा, पश्चिम बंगाल, झारखंड, छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश, राजस्थान और गुजरात, क्योंकि गुजरात सबसे पश्चिमी राज्य है और भारत के सबसे पूर्वी राज्य अरुणाचल प्रदेश। तो गुजरात तो ऐसे छट गया, और उसके बाद देखेंगे अरुणाचल प्रदेश के बाद जो है उससे सटा हुआ पूरब में मिजोरम ही है, तो ऑप्शन सी राइट आंसर हो जाएगा।
खगोलीय दूरी को प्रकाश वर्ष में मापे जाने का कारण निम्नलिखित में से कौन सा है? तो खगोलीय दूरी को प्रकाश वर्ष में मापा जाता है इसलिए कि प्रकाश की गति जो है स्पीड सदैव एक समान होती है ब्रह्मांड में, पूरे ब्रह्मांड में एक समान होती है। अगले सवालों को देखें। किसी चालक की वैद्युत प्रतिरोधकता का इकाई क्या है? प्रतिरोध का तो ओम होता है, प्रतिरोधकता का हो जाता है ओम मीटर, तो बी हो जाएगा ऑप्शन। एक योक्टोमीटर कितना होता है? तो एक योक्टोमीटर बराबर अगर देखेंगे तो दस पर पावर माइनस चौबीस होता है, योक्टोमीटर है। अगले सवालों को देखें। सोनार, सोनार में हम किस तरंग का उपयोग करते हैं? तो इसमें पराश्रव्य तरंगे की उपयोग होती है। कृत्रिम उपग्रह पृथ्वी से सुस्पष्टता से ट्रैक किया जा सकता है किस विधि के द्वारा? तो पृथ्वी से जो है सुस्पष्टता से ट्रैक किया जा सकता है उपग्रह, तो ये डॉपलर प्रभाव के द्वारा ही। अगले सवाल को देखें। निम्नलिखित में से कौन सही सुमेलित हैं? <clears throat> तो देखें, रेडियम की खोजकर्ता मैडम क्यूरी सत्य हैं, पेनिसिलिन अलेक्जेंडर फ्लेमिंग सत्य हैं, एक्सरे रॉन्टजन ये भी सत्य हैं, और चेचक के एडवर्ड जेनर ये भी सही हैं। तो इसलिए ऑप्शन ई हो जाएगा कि इनमें से जो है एक से अधिक, यानी कि क्योंकि ये सभी के सभी सही हैं। नेत्रों का परीक्षण एल्कलॉइड के जिस तनुकृत घोल से पुतलियों को फैलाकर किया जाता है उसे एट्रोपिन कहते हैं। <clears throat> यानी कि एट्रोपिन के माध्यम से नेत्रों का परीक्षण एल्कलॉइड के तनुकृत घोल से किया जाता है। निम्नलिखित में से किसका ऊष्मीय मान अधिक है? तो एल पी जी का जो है मान ऊष्मीय मान जो है सर्वाधिक होती है। निम्नलिखित में से नाइट्रोजन और फास्फोरस की अधिक सांद्रता के कारण क्या होता है? तो क्षारता हो जाता है अधिक सांद्रता के कारण से। अगले सवाल को देखें। शुष्क सेल में निम्न में से किसका उपयोग जो है विद्युत अपघटक के रूप में करता है? तो विद्युत अपघटक के रूप में जो है अमोनियम क्लोराइड और जिंक क्लोराइड का उपयोग किया जाता है। निम्नलिखित में से कुकिंग यूटेंसिल्स यानी कि भोजन बनाने के बर्तन में किस प्रकार के कांच का उपयोग किया जाता है? तो पायरेक्स कांच का उपयोग भोजन बनाने वाले बर्तन में किया जाता है। वर्मी कंपोस्ट क्या है? तो वर्मी कंपोस्ट के बारे में आपको पता है कि यह कार्बनिक जो है जैव उर्वरक हैं, तो सी हो जाएगा राइट आंसर। मध्यकालीन भारत में दिल्ली सल्तनत के वंशों का सही क्रम क्या है? तो सही क्रम अगर देखेंगे तो पांच वंशों ने शासन किया था दिल्ली पर, जो कि गुलाम वंश था, खिलजी वंश उसके बाद आया था, फिर तुगलक वंश था, फिर सैयद वंश, फिर लोधी वंश। तो गुलाम वंश बारह सौ छः से बारह सौ नब्बे तक रहा था और खिलजी वंश बारह सौ नब्बे से तेरह सौ बीस तक और तुगलक वंश तेरह सौ बीस से चौदह सौ इक्यावन चौदह सौ चौदह तक और सैयद वंश चौदह सौ चौदह से चौदह सौ इक्यावन तक रहा था और फिर लोधी वंश चौदह सौ इक्यावन से पंद्रह सौ छब्बीस तक रहा था। तो इस प्रकार से जो आप सजा सकते हैं। पहले तो एक हो जाएगा, फिर चार हो जाएगा, फिर दो हो जाएगा। एक चार दो पाँच तीन, यानी कि विकल्प ए सही है। किस शासक द्वारा दरबार में सिजदा एवं पैबोस परंपरा को लागू किया गया? ये ईरानी परंपरा था, सिजदा एवं पैबोस। घुटने के बल टेकना, मस्तिष्क के बल टेकना, तो ये जो बलबन के द्वारा प्रारंभ किया गया था। सरकारिया आयोग ने अपनी रिपोर्ट केंद्र सरकार को कब सौंपी? तो सरकारिया आयोग की गठन करेंगे की बात करेंगे तो ये इसका गठन जो है उन्नीस सौ तिरासी में हुआ था और उन्नीस सौ अट्ठासी में अपनी रिपोर्ट केंद्र सरकार को पेश की। किसी राज्य की विधानसभा का सदस्य बनने हेतु न्यूनतम उम्र, विधानसभा रहे या फिर लोकसभा, इनको सदस्यता बनने के लिए पच्चीस वर्ष। विधान परिषद रहे या राज्यसभा, उसके लिए तीस वर्ष। और मुखिया सरपंच समिति बनने के लिए यानी कि नगर पालिका या फिर ग्राम पंचायत के लिए इक्कीस वर्ष और मतदान करने के लिए अठारह वर्ष, राष्ट्रपति उपराष्ट्रपति राज्यपाल के लिए पैंतीस वर्ष। प्रस्तावना क्या है? तो प्रस्तावना जो है यह संविधान का भाग है तथा संदिग्धता की दशा में संविधान के उपबंधों के निर्वचन में उपयोग हो सकती है। तो राइट आंसर हो जाएगा विकल्प डी। अगले सवाल को देखें। संविधान के भारत के संविधान का अनुच्छेद तीन सौ चौबीस किससे संबंधित है? तो निर्वाचन आयोग से संबंधित है। अगले सवाल को देखें। अगला सवाल है, राज्य के नीति निर्देशक तत्वों में कृषि तथा पशुपालन के संगठन का प्रावधान किस अनुच्छेद में वर्णित की गई है? तो अनुच्छेद अड़तालीस में की गई है। और मद्य निषेध का वर्णन सैंतालीस में है। प्राचीन स्मारक की सुरक्षा अनुच्छेद उनचास में है। और स्पेशल रूप से जो है एस सी एस टी के लिए बच्चों के लिए शिक्षा व्यवस्था छियालीस में। अगले सवाल को देखें। भारत के संविधान के उद्देश्यों में से एक आर्थिक न्याय का उल्लेख किया गया है। सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक न्याय, ये तीन प्रकार के न्याय। तो ये जो है प्रस्तावना में भी है और राज्य के नीति निर्देशक तत्व में भी है, क्योंकि अनुच्छेद अड़तीस में भी है और प्रस्तावना में भी है। तो आंसर बी हो जाएगा राइट। उच्चतम न्यायालय द्वारा अब तक की सबसे बड़ी खंडपीठ किस वाद की सुनवाई में गठित हुई थी? तो केशवानंद भारती बनाम केरल राज्य में तेरह जजों की पैनल गठित हुई थी। अगले सवाल को देखें। विधान परिषद में मनोनीत सदस्यों की संख्या, तो विधान परिषद में जो है राज्यपाल के माध्यम से वन बटे सिक्स सदस्य का मनोनयन किया जाता है कुल सदस्यों का। निम्नलिखित में से कौन सी एक संवैधानिक संस्था नहीं है? तो संवैधानिक संस्था नीति आयोग भी नहीं है और मानवाधिकार आयोग भी नहीं है। तो आंसर ई हो जाएगा, ए और बी यानी कि एक से अधिक। वित्त आयोग का वर्णन अनुच्छेद दो सौ अस्सी में, तो ये संवैधानिक है। निर्वाचन आयोग तीन सौ चौबीस में, तो ये भी संवैधानिक है। अगला सवाल है, वह मध्यकालीन शासक कौन था जिसने दिल्ली पर अधिकार कर विक्रमादित्य की उपाधि धारण किया था? तो यह था हेमचंद्र हेमू, जो कि पंद्रह सौ छप्पन में अकबर के द्वारा पानीपत के द्वितीय युद्ध में पराजित हुआ था। अगले सवाल को देखें। सूची एक सूची दो के साथ मैचिंग कराना, एक तरफ अनुच्छेद है, एक तरफ उनसे संबंधित वर्णन की गई है। तो अनुच्छेद चौदह में समानता का अधिकार है और अनुच्छेद चौवालीस में समान नागरिक संहिता है, अनुच्छेद पचहत्तर में सामूहिक दायित्व है और अनुच्छेद चौहत्तर में मंत्री परिषद का उल्लेख है। तो इस प्रकार से आंसर हो जाएगा। अगले सवाल को देखें। शिवाजी द्वारा चौथ एवं सरदेशमुखी निम्न में से किससे लिया जाता था? तो अपने पड़ोसी राज्यों से लिया जा सकता है युद्ध न करने के बदले में। अगले सवाल को देखें। राष्ट्रीय सुरक्षा समिति का प्रधान कौन होता है? तो राष्ट्रीय सुरक्षा समिति का प्रधान होता है भारत के प्रधानमंत्री। बी हो जाएगा राइट आंसर। निम्नलिखित में से किस क्षेत्र में प्रत्यक्ष विदेशी निवेश एफ डी आई की सीमा हंड्रेड परसेंट नहीं है? तो हंड्रेड परसेंट नहीं है एफ डी आई, तो ये बैंकिंग में है चौहत्तर परसेंट और बीमा तथा पेंशन में भी है चौहत्तर परसेंट एफ डी आई। तो इसलिए जो है सी और डी सही है, तो आंसर ई हो जाएगा, उपयुक्त में से एक से अधिक। भारतीय state bank S B I में इसके पांच सब्सिडरी बैंकों का विलय किस वर्ष हुआ? तो एक अप्रैल दो हज़ार सत्रह ईस्वी को हुआ था। अगले सवालों को देखें। तो अगला सवाल है सूची एक सूची दो के साथ मैचिंग कराना है, जो कि इस प्रकार से हैं। श्वेत क्रांति दूध उत्पादन से है, पीली क्रांति तिलहन उत्पादन से, नीली क्रांति समुद्री यानी कि मत्स्य उत्पादन से है और स्वर्ण क्रांति जूट उत्पादन से। एक दो तीन चार विकल्प जो है सेम मिला हुआ है, तो आंसर ए हो जाएगा। राजकोषीय नीति के संदर्भ में निम्नलिखित पर विचार करना है और कहा जाता है कौन सा राजकोषीय नीति का भाग है। तो देखते हैं। समानता और कल्याण, तो ये तो राजकोषीय नीति का भाग है। कीमतों पर नियंत्रण ये भी है और आय असमानता में कमी ये भी राजकोषीय नीति का भाग है। जबकि बैंक दरों में कमी, तो बैंक के दरों में कमी या वृद्धि ये जो है मौद्रिक नीति है आर बी आई का। तो ये जो है विकल्प एक दो तीन यानी कि बी हो जाएगा, एक दो तीन ही केवल सत्य हैं। सैंधवकालीन स्थल धौलावीरा के संबंध में असत्य कथन की पहचान करना, यानी कि गलत कथन की। तो धौलावीरा के बारे में कहा जाता है कि नगर दो भागों में विभाजित था, ये गलत है क्योंकि नगर तीन भागों में विभाजित था। दुर्ग था, फिर ऊंचे ऊपर, फिर नीचे, यानी इस प्रकार से तीन भाग में विभाजित था। और जल उत्कृष्ट जल प्रबंधन प्रमाण ये सत्य है। सैंधव लिपि के दस बड़े अक्षर प्राप्त हुए थे, ये भी सही है। और घोड़े की कलाकृतियों के अवशेष मिले थे, ये भी सही हैं। तो ये हो जाएगा जो कि असत्य है। स्मृति ग्रंथों में विवाह के कितने प्रकार का उल्लेख किया गया है? तो मनुस्मृति में जो है विवाह के आठ प्रकार का उल्लेख है। चार विवाह निंदनीय है और चार विवाह प्रशंसनीय है।
बिहार में रेशम एवं वस्त्र संस्थान किस जिला में है? तो ये भागलपुर जिला में है। अगले सवाल को देखें। बिहार आर्थिक सर्वेक्षण दो हज़ार इक्कीस बाईस के अनुसार बिहार में प्रति व्यक्ति प्रतिदिन कितना लीटर कितना लीटर पानी उपलब्ध है? तो प्रति व्यक्ति के लिए जो है प्रतिदिन पानी सत्तर लीटर उपलब्ध है और यह आर्थिक जो है सर्वे है दो हज़ार इक्कीस बाईस का। पटना मेट्रो रेल का लंबाई कितना है? तो कुल लंबाई बत्तीस दशमलव उनचास किलोमीटर यानी बत्तीस दशमलव पचास के लगभग है। वर्ष दो हज़ार इक्कीस में कितने भारतीय स्टार्टअप ने यूनिकॉर्न दर्जा हासिल किया? तो भारतीय स्टार्टअप जो कि दो हज़ार इक्कीस में यूनिकॉर्न का दर्जा लिया, एक बिलियन डॉलर हासिल, तो ये चौवालीस कंपनियां था। अगला सवाल है, वर्ष दो हज़ार बीस इक्कीस में भारत में प्रतिदिन कितना किलोमीटर सड़क निर्माण हुआ? तो दो हज़ार बीस इक्कीस में भारत में प्रतिदिन सड़क निर्माण छत्तीस दशमलव पाँच किलोमीटर यानी कि साढ़े छत्तीस किलोमीटर हुआ। निम्न में से किस योजना को बिहार सरकार ने शुरू नहीं किया? देखते हैं। मुख्यमंत्री महिला उद्यमी बिहार सरकार के द्वारा, मुख्यमंत्री किसान कल्याण योजना ये एमपी सरकार के द्वारा चालू किया गया था, और जल जीवन हरियाली अभियान, मुख्यमंत्री वृद्धजन पेंशन योजना ये भी बिहार सरकार के द्वारा। तो बी हो जाएगा आपका आंसर जो कि एमपी के द्वारा लॉन्च किया गया। अर्थशास्त्र के किस अधिकरण में राज्य के सप्तांग सिद्धांत की चर्चा की गई है? तो अर्थशास्त्र के जो है छठे अधिकरण में जो है सप्तांग सिद्धांत की चर्चा की गई है। आपको पता है कि अर्थशास्त्र के लेखक कौटिल्य विष्णुगुप्त हैं और पंद्रह अधिकरण एक सौ अस्सी प्रकरण हैं। अगले सवालों को देखें। वर्तमान बिहार में वर्तमान समय में विधान परिषद के विपक्ष के नेता, तो विधान परिषद में विपक्ष के नेता हैं राबड़ी देवी और तेजस्वी यादव हैं विधानसभा के विपक्ष के नेता। अगले सवाल को देखें। चिकित्सा क्षेत्र के चिकित्सा विज्ञान के क्षेत्र में दो हज़ार इक्कीस का नोबेल पुरस्कार किस खोज के लिए दिया गया? तो ये खोज दिया गया था तापमान एवं स्पर्श के लिए रिसेप्टर्स की खोज के लिए दिया गया था। अगले सवाल को देखें। राष्ट्रीय अल्पसंख्यक आयोग के अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया? तो इकबाल सिंह लालपुरा को जो है नियुक्त किया गया है। निम्नलिखित में से किस संस्थान द्वारा आहार क्रांति मिशन की शुरुआत की गई? आहार क्रांति मिशन की शुरुआत विज्ञान भारती और Global Indian Scientist and Technocrats Forum के द्वारा लॉन्च किया गया। तो आंसर ए और बी हो जाएगा, इसलिए ई सही होगा कि उपयुक्त में से एक से अधिक। अगला सवाल है, निम्न में से किस राज्य ने अवैध ड्रोन पर नज़र रखने के लिए भारत की पहली ड्रोन फॉरेंसिक लैब की शुरुआत की? तो अवैध ड्रोन पर नज़र रखने के लिए पहली बार जो है भारत में ड्रोन फॉरेंसिक लैब की शुरुआत केरल सरकार के द्वारा की गई। तो आंसर हो जाएगा सी राइट आंसर। भारत की किस राज्य सरकार ने घरेलू स्तर पर गरुड़ के रूप में पहचाने जाने वाले बड़े सहायक सारस पक्षी को जी पी एस ट्रैकर्स से टैग करने का निर्णय लिया? तो गरुड़ पक्षी को यानी कि बड़े सहायक सारस पक्षी को जी पी एस ट्रैकर से ट्रैक करने का निर्णय लिया, यह बिहार सरकार के द्वारा ही किया जा रहा है। अगले सवाल को देखें, थ्री बैंडेड रोज फिंच, तो थ्री बैंडेड रोज फिंच निम्न में से किसे संबंध रखता है? तो यह पक्षियों की एक नई प्रजाति है। अगले सवाल को देखें, अगला सवाल है, वर्ष दो हज़ार बाईस तेईस के केंद्रीय बजट दो हज़ार अनुमान के अनुसार प्रभावी राजस्व घाटा जी डी पी का कितना प्रतिशत था? तो ये दो हज़ार बाईस तेईस की बात है केंद्रीय बजट में, तो प्रभावी राजस्व घाटा जी डी पी का टू पॉइंट सिक्स परसेंट। अगला सवाल है, केंद्रीय बजट दो हज़ार बाईस तेईस के अनुसार अनब्लेंडेड ईंधन पर दो रुपये प्रति लीटर अतिरिक्त विभेदक उत्पाद शुल्क के क्रियान्वयन की तिथि कब निर्धारित की गई है? तो ये एक अक्टूबर दो हज़ार बाईस को निर्धारित की गई है। तो दो हज़ार बाईस होता एक अक्टूबर दो हज़ार बाईस, तो इसलिए आंसर ई हो जाएगा, उपयुक्त में से कोई नहीं, क्योंकि एक अक्टूबर दो हज़ार बाईस ऑप्शन में नहीं है। वर्ष दो हज़ार इक्कीस बाईस में भारत का निर्यात किस देश में सर्वाधिक रहा? तो लगभग अट्ठारह परसेंट रहा था निर्यात सर्वाधिक, जो कि यू ए संयुक्त राज्य अमेरिका के साथ। बिहार के सकल घरेलू उत्पाद में प्राथमिक क्षेत्र का योगदान कितना परसेंट है? तो ये सकल घरेलू उत्पाद में प्राथमिक क्षेत्र का योगदान जो है उन्नीस दशमलव दो परसेंट है। तो ऐसा विकल्प में है नहीं, तो आंसर ई हो जाएगा राइट कि इनमें से कोई नहीं। और तृतीयक क्षेत्र लगभग इकसठ परसेंट, साठ दशमलव कुछ परसेंट है। भारत सरकार के सड़क परिवहन एवं राजगार राजमार्ग मंत्रालय यानी कि नितिन गडकरी के द्वारा सड़क दुर्घटना से होने वाली मौतों को पचास प्रतिशत तक कम करने का लक्ष्य कब तक निर्धारित किया? तो ये दो हज़ार चौबीस ईस्वी तक जो है निर्धारित किया था। <clears throat> अगला सवाल है, देश में सोने के आभूषणों पर अनिवार्य हॉलमार्किंग किस तारीख से लागू की गई? तो अनिवार्य रूप से जो है आभूषणों पर हॉलमार्किंग जो लागू की गई है सोलह जून दो हज़ार इक्कीस ईस्वी से। अगला सवाल है, डगमरा जल विद्युत परियोजना बिहार राज्य में स्थापित की जा रही है। तो ये बिहार राज्य में कोसी नदी पर स्थापित की जा रही है। भारतीय रेलवे के सार्वजनिक क्षेत्र के उपक्रम राइट राइट्स लिमिटेड, तो भारतीय रेलवे के सार्वजनिक क्षेत्र के उपक्रम राइट्स लिमिटेड द्वारा निम्न में से किस देश को तीन हज़ार horse power Cape gauge locomotive को निर्यात किया? तो ये मोजाम्बिक को जो है निर्यात किया। अगले सवाल को देखें, आर्थिक सर्वेक्षण दो हज़ार इक्कीस बाईस के अनुसार बिहार राज्य में बिजली की प्रति व्यक्ति खपत कितनी है? तो इक्कीस बाईस के अनुसार से बिहार राज्य में बिजली की खपत जो है तीन सौ पचास किलोवाट आवर है। हाल ही में एशिया के सबसे लंबे हाई स्पीड ट्रैक का निर्माण भारत के किस राज्य में किया गया? तो ये मध्य प्रदेश में किया गया हाई स्पीड ट्रैक का निर्माण। प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना के दूसरे चरण P M U Y two point zero का शुभारंभ कब किया गया? तो प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना सबसे पहले तो एक मई दो हज़ार सोलह को उत्तर प्रदेश के बलिया से, लेकिन अब की बार महोबा उत्तर प्रदेश से चालू किया गया था दस अगस्त दो हज़ार इक्कीस को। अगला सवाल है, भारत के प्रथम निजी तरलीकृत प्राकृतिक गैस एल एन जी सुविधा संयंत्र बिहार का निर्माण किस शहर में किया गया? नागपुर में किया गया। कोविड नाइन्टीन इनोवेशन रिपोर्ट दो हज़ार इक्कीस में शीर्ष देश कौन है? तो कोविड नाइन्टीन इनोवेशन रिपोर्ट दो हज़ार इक्कीस में शीर्ष देश अमेरिका है और चालीस देशों में भारत के स्थान बत्तीसवां है। ऑक्स ए यू के यू एस त्रिपक्षीय गठबंधन में कौन सा देश शामिल नहीं है? यू एस ए है, ब्रिटेन है, ऑस्ट्रेलिया है, जबकि जापान जो है ऑक्स में सम्मिलित नहीं है। अगला सवाल है, नाटो का इकतीसवां शिखर सम्मेलन दो हज़ार इक्कीस ईस्वी में ब्रुसेल्स बेल्जियम में हुआ था। अगला सवाल देखें, बिहार में सबसे अधिक वन क्षेत्रफल में एवं सबसे कम वन क्षेत्रफल वाले जिले का क्रम। तो सबसे अधिक वन क्षेत्रफल जो है कैमूर में है, कैमूर में है और सबसे कम शेखपुरा में है। तो सबसे अधिक कैमूर में और सबसे कम शेखपुरा में, तो सी हो जाएगा राइट आंसर। निम्न में से कौन सा युग्म सही सुमेलित नहीं है? आकाश से दवा परियोजना तेलंगाना, ये सही है। आपके दरवाजे पर शिक्षा योजना तमिलनाडु के द्वारा, ये भी सही है। आकाश से दवा परियोजना तेलंगाना भी सही है और आपके दरवाजे पर शिक्षा योजना तमिलनाडु भी सही है और स्वच्छ कार्यक्रम आंध्र प्रदेश भी सही है और स्मार्ट किचन योजना केरल, ये भी सही है। आंसर ई हो जाएगा, उपयुक्त में से कोई नहीं, क्योंकि यहाँ पर सभी युग्म सुमेलित ही है। अगले सवाल को देखें, Global network of silk cities में शामिल होने वाला पहला भारतीय शहर निम्न में से कौन है? तो पहला शहर जो कि global network of silk cities में शामिल हुआ था तो ये है बंगलुरु, यानी कि ऑप्शन बी हो जाएगा right answer. Cooking to save your life, ये जो है पुस्तक है cooking to save your life, और ये लिखा गया था अभिजीत बनर्जी के द्वारा।
विश्व में चावल उत्पादन के देशों का सही क्रम घटते हुए बढ़े हुए से, तो सबसे अधिक चावल उत्पादन तो आपको पता है कि चाइना है, और दूसरे स्थान पर भारत है, तीसरे पर इंडोनेशिया, चौथे पर बांग्लादेश। चीन, Bharat, Indonesia, Bangladesh. Right answer B हो जाएगा। अगले सवाल को देखें। हाल ही में प्रकाशित एक रिपोर्ट के अनुसार बिहार की कुल प्रजनन दर वर्ष दो हज़ार उन्नीस बीस में घटकर कितनी हो गई? तो उन्नीस बीस में जो है घटकर थ्री पॉइंट जीरो हो गई है, यानी सी हो जाएगा राइट आंसर। बिहार कृषि विश्वविद्यालय सबौर ने आम की एक नई प्रजाति तैयार की है और उसका नाम रखा है सबौर मैंगो टू, यानी ये हो जाएगा राइट आंसर। अगला सवाल देखें। मक्का उत्पादन में बिहार देश में कौन सा स्थान रखता है? तो मक्का के सर्वाधिक उत्पादन करने वाले राज्यों की बात करें तो वह है कर्नाटका, और बिहार जो है ऊपर से दूसरे स्थान पर है, तो राइट आंसर बी हो जाएगा। हाल ही में बिहार राज्य ने पंचायतों में आरक्षण के प्रावधान को कब तक नहीं बदलने का प्रावधान किया है? दो हज़ार छब्बीस ईस्वी तक जो है नहीं बदलने का प्रावधान है। इस महिला को भारतीय क्रांति का जनक कहा जाता है, तो मैडम भिखाजी कामा को भारतीय क्रांति की जननी कहा जा कहा जाती है। निम्नलिखित में से किस वर्ष पहली बार भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का अधिवेशन आयोजित नहीं किया गया? तेईस में तो किया गया था, बयालीस में भी किया गया था, तीन में भी किया गया, लेकिन उन्नीस सौ तीस में नहीं किया गया था, तो सी हो बी हो जाएगा राइट आंसर। रहनुमाई मजदायन सभा किस धर्म में सुधार के लिए एक आंदोलन था? तो रहनुमाई मजदायन सभा जो है पारसी धर्म में सुधार होने के लिए एक आंदोलन था। निम्नलिखित में से किस नेता को वर्ष अठारह सौ तिरासी में समाचार पत्र में लिखे लेख के लिए न्यायालय की अवमानना के लिए सजा दी गई थी? तो सुरेंद्रनाथ बनर्जी को जो है सजा दी गई थी दो वर्ष का न्यायालय की अवमानना के लिए। अगले सवाल को देखें। ब्लू वाटर पॉलिसी को अपनाने वाला यूरोपीय देश कौन है? तो यूरोपीय देश की बात करें तो पुर्तगाली गवर्नर था फ्रांसिस्को दी अल्मेरा, जिनके द्वारा ब्लू वाटर पॉलिसी अपनाया गया था। अगले सवाल को देखें। निम्नलिखित में से किस संधि के बाद फ्रांसीसियों ने अंग्रेजों का विरोध करना छोड़ दिया? तो पेरिस की संधि के बाद जो है अंग्रेजों ने फ्रांसीसियों फ्रांसीसियों ने अंग्रेजों का विरोध करना छोड़ दिया था। अगला सवाल है, इसके द्वारा राम मोहन राय को राजा की उपाधि दी गई। तो राजा राम मोहन राय को राजा की उपाधि अकबर द्वितीय यानी कि अकबर शाह द्वितीय के द्वारा दिया गया।
अठारह सौ सत्तावन की क्रांति बैरकपुर छावनी से कब शुरू हुई थी? तो उनतीस मार्च को शुरू हुई थी। अगर मेरठ से रहेगा तो हो जाएगा दस मई को। अगले सवाल को देखें। आधुनिक भारत में लोकहितवादी के नाम से जाना जाता है गोपाल हरि देशमुख को। संगठन एवं स्थापना से सम्मिलित कौन सा कथन सही है? तो मद्रास महाजन सभा अठारह सौ चौरासी में, पूना सार्वजनिक सभा अठारह सौ सड़सठ में, बॉम्बे एसोसिएशन अठारह सौ बावन में और बंग भाषा प्रकाशक सभा अठारह सौ छत्तीस में। मद्रास महाजन चौरासी में, पूना सार्वजनिक अठारह सौ सड़सठ में, बॉम्बे एसोसिएशन अठारह सौ बावन में और बंग भाषा प्रकाशक सभा अठारह सौ छत्तीस में। राष्ट्रवादी नेताओं ने मैनचेस्टर के कपड़े और लिवरपूल के बने नमक के बहिष्कार का आग्रह किया था। तो ये बंगाल विभाजन के बाद ही ऐसा कहा गया था स्वदेशी आंदोलन में। तो राइट आंसर ए हो जाएगा। अगले सवाल को देखें। मार्ले मिंटो सुधारों ने उभरते हुए प्रजातंत्र को जान से मार डाला है, यह कथन किसका है? तो यह जो है भारत शासन अधिनियम उन्नीस सौ नौ आया था, जिसे मार्ले मिंटो सुधार अधिनियम बोला जाता है, जिसमें सांप्रदायिक निर्वाचन की शुरुआत किया गया था मिंटो के द्वारा। तो इन्हीं के विरोध में चित्रण ये जो है के एम मुंशी के द्वारा कहा गया था, के एम मुंशी के द्वारा कहा गया था। चौरी चौरा की घटना का संबंध किससे है? तो चौरी चौरा कांड पाँच फरवरी उन्नीस सौ बाईस गोरखपुर उत्तर प्रदेश, और उन्नीस सौ बाईस में जो है चौरी चौरा कांड के ही बाद महात्मा गांधी ने असहयोग आंदोलन को वापस ले लिया था। उन्नीस सौ बीस से बाईस तक चला। चटगांव शस्त्रागार लूट के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार करना है। तो इंडियन रिपब्लिकन आर्मी चटगांव शाखा ने लूटी है, ये तो बात सही है कि इंडियन रिपब्लिकन आर्मी चटगांव शाखा ने लूटी लूट की और सूर्य सेन ने क्रांतिकारियों का नेतृत्व किया था, ये भी सही है। और घटना उन्नीस सौ अट्ठाईस उन्नीस सौ अट्ठाईस नहीं बल्कि उन्नीस सौ तीस में घटना हुई थी। तो आंसर एक और दो होगा केवल सही, यानी विकल्प सी। भारत शासन अधिनियम उन्नीस सौ पैंतीस को पारित किया गया था ब्रिटिश संसद के द्वारा, तो राइट आंसर बी हो जाएगा। इंडियन स्ट्रगल किस राजनेता की पुस्तक है? तो ये सुभाष चंद्र बोस के द्वारा लिखा गया है। मुस्लिम लीग के किस अधिवेशन में पाकिस्तान के मांग का प्रस्ताव पारित किया गया था? तो लाहौर अधिवेशन में प्रस्ताव पारित किया गया था उन्नीस सौ चालीस में, और कराची उन्नीस सौ तैंतालीस में बांटो एवं छोड़ो का नारा दिया गया था। अगला सवाल देखें, किस युद्ध किस युद्ध विजय के बाद शेरशाह ने शेरशाह ए सुल्तान ए आदिल की उपाधि धारण किया था? तो शेरशाह ने यह उपाधि चौसा के युद्ध के विजय के बाद जो है प्राप्त किया था, जिसमें हुमायूं को हराया था।
देवपाल को बौद्ध धर्म का पुनर्संस्थापक कहा जाता है किसके द्वारा? तो देवपाल को बौद्ध धर्म का पुनर्संस्थापक कहा था लामा तारानाथ, यानी कि बौद्ध विद्वान जो थे तिब्बती लेखक तारानाथ के द्वारा कहा गया था। अगले सवाल को देखें, बिहार में द्वैध शासन व्यवस्था कब लागू की गई थी? तो बिहार में जो है इलाहाबाद की संधि के बाद, जो कि सत्रह सौ पैंसठ को हुई थी, और सत्रह सौ पैंसठ में ही रॉबर्ट क्लाइव के द्वारा बिहार और बंगाल में द्वैध शासन प्रणाली की शुरुआत की गई थी। अगला सवाल है, बौद्ध ग्रंथों में किस मगध शासक को उग्रसेन कहा जाता है? तो मगध शासक महापद्मनंद को जो है उग्रसेन कहा जाता है, जिन्होंने नंद वंश की स्थापना किया और महापद्मनंद ने एक रात की उपाधि धारण किया था। अठारह सौ सत्तावन के क्रांति में जो है पटना से शुरुआत किसने किया था नेतृत्व? तो पटना से पीर अली पुस्तक विक्रेता के द्वारा किया गया था। निम्नलिखित में से किसने गांधी जी को चंपारण आने के लिए आमंत्रित किया था? तो राजकुमार शुक्ला के द्वारा आमंत्रित किया गया था। और किसानों, चंपारण के किसानों की दुर्दशा पर जो है लेख लिखा था पीर मोहम्मद मुनीस ने। बिहार में साइमन कमीशन का विरोध करने के लिए आयोजित सर्वदलीय सम्मेलन के अध्यक्ष कौन थे? तो सर्वदलीय सम्मेलन के अध्यक्ष जो कि साइमन कमीशन उन्नीस सौ अट्ठाईस में भारत आया था, तो उनका विरोध करने के लिए सर अली इमाम जो है इसके अध्यक्ष थे। भारत छोड़ो आंदोलन के समय राजेंद्र प्रसाद को कहाँ से गिरफ्तार किया गया? तो यह पटना से गिरफ्तार किया गया और इसे बांकीपुर जेल पटना में ही डाला गया था, नज़रबंद किया गया। किस महान नेता को लोकनायक के नाम से भी जाना जाता है? जयप्रकाश नारायण को लोकनायक कहा जाता है। अगले सवालों को देखें, कार्पोरा क्वाड्रिजेमिना का संबंध मस्तिष्क के किस भाग से है? तो कार्पोरा क्वाड्रिजेमिना का संबंध मस्तिष्क के मध्य मस्तिष्क भाग से संबंधित है, तो राइट आंसर बी हो जाएगा। श्वसन के बाद किस प्रक्रिया द्वारा फेफड़े में रक्त और ऑक्सीजन आदान प्रदान होता है? तो विसरण के माध्यम से जो है आदान प्रदान होता है। निम्नलिखित कथनों पर विचार करें एवं असत्य कथनों की पहचान करना है। तो रक्त में उपस्थित प्लेटलेट्स थ्रोम्बोप्लास्ट थ्रोम्बोप्लास्टिन नामक पदार्थ स्रावित करता है, ये बात सही है। फाइब्रिनोजेन प्लाज्मा में उपस्थित रहता है, ये बात सही है। फाइब्रिनोजेन रक्त का थक्का बनने में सहायक करता है, ये भी बात सही है। और फाइब्रिनोजेन फाइब्रिनोजेन रहित प्लाज्मा को थ्रोम्बिन कहा जाता है, ये गलत है, सेरम कहा जाता है, तो इसलिए डी विकल्प जो है गलत है। गुणसूत्रों का सबसे महत्वपूर्ण घटक क्या है? तो डी एन ए होता है सबसे महत्वपूर्ण घटक। निम्नलिखित जैव उर्वरकों में से कौन एक जलीय फर्न है? तो एजोला एक जैव उर्वरक के रूप में जलीय जलीय फर्न है। अगले सवालों को देखें, एक तरफ रोग है, एक तरफ जो है उससे जो है प्रभावित यानी उससे होने वाले कण हैं। तो क्षय रोग होते हैं बैक्टीरिया के द्वारा, चेचक होते हैं वायरस के द्वारा, और दाद होते हैं फंगस के द्वारा यानी कवक के द्वारा, और पेचिश होते हैं प्रोटोजोआ के द्वारा। तो इस प्रकार से आप मैचिंग कराएंगे। अगले प्रश्नों को देखें। पुष्प का वह भाग जो प्रायः चमकीला एवं रंगदार होता है तथा वे परागकण हेतु कीटों को अपनी ओर आकर्षित करता है तो वह कहलाता है कोरोला, कोरोला कहलाता है। या आप जो फूल के पंखुड़ियों को देखते हैं उसी को कहा जाता है कोरोला। डबल रोटी एवं बियर बनाने में निम्नलिखित में से किसका प्रयोग किया जाता है? तो यीस्ट का प्रयोग किया जाता है। तो राइट आंसर ए हो जाएगा। क्लोरेला एवं स्पिरुलिना शैवालों का उपयोग अंतरिक्ष यात्री प्रायः भोजन के रूप में करते हैं क्योंकि इसमें प्रचुर मात्रा में प्रोटीन पाया जाता है। अगले सवाल को देखें। निम्नलिखित में से किसका प्रयोग एथेनॉल बनाने में नहीं किया जा सकता है? तो एथेनॉल बनाने में अगर प्रयोगों की बात करें तो मक्का का, चावल का, चुकंदर का किया जाता है। जेफ्रोटा का, जेट्रोफा का प्रयोग नहीं किया जाता है। दर्पण के पीछे चांदी की कलई में व्यावसायिक रूप से किस हाइड्रोकार्बन का उपयोग किया जाता है, किस कार्बोहाइड्रेट का उपयोग किया जाता है? तो बता दें कि रजत दर्पण बनाने में यानी कि कलई करने में तो ये जो है ग्लूकोज का उपयोग किया जाता है। तो सी हो जाएगा राइट आंसर। और अगला सवाल है, जेरोफाइट्स कार्बन डाइऑक्साइड को रात में किस रूप में बदलते हैं? तो जेरोफाइट्स जो है कार्बन डाइऑक्साइड को रात में मैलिक अम्ल में बदलते हैं। तो राइट आंसर आपका बी हो जाएगा। अगला सवाल देखें, विभिन्न तरह के प्रयोजनों के लिए निम्नलिखित में से कौन से हार्मोन का छिड़काव पौधों पर किया जाता है? <clears throat> तो पौधों पर जो है ऑक्सीजन्स का भी, एथिलीन का भी और जिबरेलिन्स, इन सबों का प्रयोग किया जाता है विभिन्न प्रकार के कार्यक्रमों के लिए। तो डी हो जाएगा एक दो तीन आंसर। जब हम किसी रेलवे स्टेशन पर खड़े होते हैं और एक ट्रेन आती है तो हम ट्रेन की ओर गिरने लगते हैं। इसे निम्नलिखित में से किस प्रमेय या फिर सिद्धांत का उपयोग करके समझा जा समझाया जा सकता है? तो इसे जो है बर्नौली प्रमेय के सिद्धांत के अनुसार समझाया जा सकता है। ध्वनि तरंगों और प्रकाश तरंगों में समानता है। तो ध्वनि तरंग और प्रकाश तरंगों में समानता है कि ये व्यतिकरण यानी कि इंटरफेरेंस उत्पन्न कर सकते हैं। तो आंसर डी हो जाएगा राइट। भारत वन स्थिति रिपोर्ट दो हज़ार इक्कीस के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार करना है। तो देखते हैं, कहता है इस रिपोर्ट के अनुसार देश में कुल वन आवरण एवं वृक्ष आवरण कुल भौगोलिक क्षेत्र का चौबीस दशमलव बासठ प्रतिशत है, तो ये सही है।
भारत वन स्थिति रिपोर्ट यानी I S F R दो हज़ार उन्नीस की तुलना में I S F R दो हज़ार इक्कीस में जो है जीरो दशमलव दो दो प्रतिशत की वृद्धि हुई, ये भी सही है। I S F R दो हज़ार इक्कीस में I S F R दो हज़ार उन्नीस की तुलना में वन आवरण में सर्वाधिक कमी नागालैंड में, नागालैंड में सर्वाधिक कमी नहीं बल्कि अरुणाचल प्रदेश में हुई थी। सर्वाधिक वृद्धि आंध्र प्रदेश में और सबसे कम वृद्धि अरुणाचल प्रदेश में, इसलिए ये गलत है। और कहा जाता है कि इस रिपोर्ट के अनुसार सर्वाधिक वृक्षावरण क्षेत्रफल महाराष्ट्र में, तो ये बात भी सही है। और तो ये निम्न दिया गया था सिक्किम को, तो ये सही है, तो यानी विकल्प सी जो है आपका सही जो है गलत है। तो एक दो और चार हो जाएगा राइट आंसर, यानी कि विकल्प डी हो जाएगा। अगले सवालों को देखें। अगला सवाल है, भारत में औद्योगिक क्षेत्र की उपस्थिति उपलब्धि को मापने के लिए निम्न में से कौन सी संस्था औद्योगिक उत्पादन से सूचकांक को जारी करता है? तो औद्योगिक उत्पादन सूचकांक जारी करता है सी एस ओ यानी केंद्रीय सांख्यिकी कार्यालय के द्वारा, और इसे वर्तमान में एन एस ओ कहा जाता है, राष्ट्रीय सांख्यिकी कार्यालय। अगले सवाल को देखें, नगद आरक्षित अनुपात को कम करने से अर्थव्यवस्था पर निम्नलिखित प्रभाव पड़ेगा। तो अगर नगर नगद आरक्षी अनुपात को आप कम करेंगे तो अर्थव्यवस्था पर बैंकों के पास अधिक तरलता का लाभ होगा और अर्थव्यवस्था में निवेश वृद्धि देखने को मिल सकती है, अर्थव्यवस्था में मुद्रा पूर्ति बढ़ सकती है और वास्तविक निवेश दर में गिरावट आ सकती है। यानी एक दो तीन चार ये सभी कथन सही है, तो राइट आंसर सी हो जाएगा। अगले प्रश्नों को देखें, छठी पंचवर्षीय योजना के दौरान निम्नलिखित में से कौन सा कार्यक्रम शुरू किया गया था? छठी पंचवर्षीय योजना उन्नीस सौ अस्सी से पचासी तक कार्यकाल रहा था, जिसमें एकीकृत ग्रामीण विकास योजना चलाया गया था। तो आंसर हो जाएगा ए सही। तो ये था आज का मुख्य विश्लेषण। मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद।